नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंग खन्ना होमियोपैथिक क्लिनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे ग्लुकोमा की ग्लुकोमा एक बहुत थी खतरनाक कंडिशन होती है, जो आई की होती है और जो आपके विजन को भी जाने में बहुत बड़ा एक रीजन होती है साथ साल की उमर के उपर ये ज़्यादा पाई जाती है और यहाँ पेंफुल में बहुत होती है हम आपको बताएंगे ग्लुकोमा को ठीक करने की दसकारगर होमियोपेथिक दवाएं वो दवाएं जो आपके ग्लुकोमा में लाब देने में स्रायक हो सकती हैं हो सकती मैं इसलिए बोलना हूँ कि यह एक खतरनाक कंडिशन है तो आप अपने चिकिस्सक की सहला ग्लुकोमा अगर डाइग्नोस हो तो अवश्च ले सबसे पहले साथियों जान लेते हैं ग्लुकोमा होता क्या है ग्लुकोमा साथियों आपके आई की वहाँ कंडिशन होती है कि जिसमें जब आपका aqueous humor जो आई में filled होता है अंदर वहाँ उसका access हो जाता है और उसके access होने से आपकी optic nerve damage हो जाती है optic nerve वो नर्व होती है जो सारे eyes के signal जो हम आपको देख रहे हैं यहाँ signal brain तक पहुचाती है तो ग्लुकोमा में यहाँ nerve damage हो जाती है जब optic nerve damage हो जाती तो ही आप glucoma की condition में आते हैं बात कर लेते हैं साथियों symptoms की, glucoma की symptoms की glucoma के symptoms को समझने के लिए हमें type of glucoma में जाना पड़ेगा पहला होता है साथियो open angle glucoma open angle glucoma में आपको symptom आता है कि आपको blood vision होता है और tunnel like vision होता है विनलेक गुफा के माफिक आपको vision रोल होता हुआ दिखता है वहाँ होता है open angle glucoma दूसरा होता है closed angle glucoma यहां साथियों बहुत खतरनाक होता है जिसमें आपको blood vision आ जाता है object के around आपको hello's दिखने लगता है आपके severe headache होने लगता है इस तरह तमाम दिकते होने लगती है यहां symptoms होते हैं glucoma के बात कर लेते हैं साथियों glucoma के कारण की glucoma तब होता है जब आपके aqueous humor का आपके eye के अंदर जो यह fluid बढ़ा होता है इसका pressure बढ़ जाता है aqueous humor साथियों एक fluid होता है आपकी eye के अंदर जो की cornea और iris के बीच में जो space होता है उससे लगाता है drain होता रहता है बाहर जाता रहता है जब आपका यहां जो tuberculan network होता है आपकी eye में जो इस fluid को बाहर करता है वहां जब कम active हो जाता है hypo active हो जाता है यह fluid आपका ज्यादा बनने लगता है किसी भी कारण से fluid drain नहीं हो पाता है तो यहां pressure create करता है जो optic nerve को damage करता है तो यही जो आपका pressure का ना बाहर आना है और pressure बन जाना है, fluid का ना बाहर आपाना है cornea और iris के junction के पास से निकल पाना है इसी इस्थिति को glucoma को result करता है जिसमें कि आपकी optic nerve damage होती है homeopathy में साथियों, कारगर दवा हैं glucoma की लेकिन यहां जो medical allopathic surgery या दवा का विकल्प नहीं है आप दोनों दवा साथ तो कर सकते हैं लेकिन केवल homeopathy पे आप depend नहीं रह सकते हैं मैं आपको यहां पताना चाहूंगा आपको जो आपका allopathic doctor हम eye specialist नहीं है हमने तो general homeopathy पढ़ी है तो जो आप क्योंकि यह surgical case है जो आपका allopathic doctor कहे आप उस पर विशेष ज्यान दे उसको follow करें अगर वो कहे तो साथ में आप यह homeopathic दवा ले सकते हैं बहुत कारगर दवाएं साथियों हम आपको बताते दर्स दवाएं जो आपके ग्लुकोमा को इस्तिती को कंट्रोल करने में और ठीक करने में सहयक हो सकती है साथियों नंबर एक दवा जो homeopathy में ग्लुकोमा की है वहाँ है फॉस्फोरस फॉस्फोरस साथियों उस इस्तिती में बहुत कारगर दवा है ग्लुकोमा की जब आपकी optic nerve damage हो रही हो आपका vision blood हो रहा हो धुंदला हो रहा है आपकी जो eyesight है जो आपकी नजर है वो धुंदली हो रही हो और आपकी आखों में बहुत थकान आपको लग रही हो अगर याँ symptom आप में है तो आपकी drug of the choice फॉस्फोरस है इसकी 1 एं की 3 खुराग 55 मिट के फासले पर आप वी क्ली ले सकते हैं यहाँ आपके blood vision आपके ग्लुकोमा दोनों को ठीक करने में मदद करेगी फॉस्फोरस के मरीज में एक और symptom होता है साथियों उसे ठंडी चीजें खाना बहुत पसंद होता है और शाम के वक्त उनकी तकलीफे बढ़ती है अगर यहाँ symptom है तो फॉस्फोरस आपकी drug of the choice है एक symptom साथियों ग्लुकोमा में आता है कि आपको ग्लुकोमा की दिक्कत है आपके जो सर का दर्द है वो गर्दन पर से उपर की तरब बढ़ रहा है तो आपको ग्लुकोमा है और आपके हैडेक हो रहा है जो कि आपकी गर्दन से ओरिजन हुआ है और उपर की तरब आया है अगर ऐसी स्थिती आप अपने में देखते हैं तो इसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है जलसीमियम सेमी परवाइनाव जलसीमियम 30 पावर में 2-2 वोन दिन में 3 बार आप ले सकते हैं यहां दवा आपके सर के दर्ष को भी खतम करेगी और आपके जो यहां ग्लुकूमा की दिक्कत है इसको भी खतम करेगी एक सेंसेशन साथियों ग्लुकूमा में किसी को आ सकता है कि आपकी आइस बहुत भरी-भरी सी लग रही हैं भारी पन लग रहा है अब कुछ बढ़ी सी लग रही हैं अगर यहां इस्टिति आप में हो ग्लुकूमा की तो इसको मैनेश करने की बहुत अच्छी दवा है कोमोकलेडिया आप कोमोकलेडिया 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बाल दे सकते हैं यहां दवा आपका आइस में जो हैवीनेस आ गई जो आइज आपके इनलाज लगने जो प्रेसर अंदर बहुत जादा है उसको ख़चम करने में मदद करेगी और आपको ठीक करने में भी मदद करेगी एक इस्टिति साथियों आती है जब आपके ग्लुकूमा हो सकता है साथ में आपके बेक में जलन हो सकती है और आपकी जो पलके हैं उनमें पपड़ी पढ़ सकती है तो अगर यहाँ इस्टितिया हो तो उन इस्टितियों में ग्लुकूमा को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है सल्फर आप सल्फर वनियम की तीन खुराग पच-पच मिट के फासले पर भी ले सकते हैं यहाँ आपके आखों की जलन को भी खतम करेगी आपके पेट की जलन को भी खतम करेगी और आपकी ग्लुकूमा को भी ठीक करने में सायक होगी सल्फर मरीज सात्यों उसको मीठा काना बहुत पसंद होता है नहाना उसको पसंद नहीं होता है रात भर ऐसा मरीज जाकते हैं सुबह सोते हैं तो अगर इस तरह के सिम्टम आप में हैं तो सल्फर आपका ट्रक अर्ट चोईस हो सकती है एक इस्टी साथियो ग्लुकोमा की कंडिशन में आ सकती है कि आपको तमाम सिम्टम अचानक आ रहे हो कभी आपकी लाल हो जाती हो आके कभी आप में बहुत देशतर दोने लगता हो कभी आपकों से पानी आने लगता हो अगर ये सडेन ओंसेट है अगर इस तरह का सिम्टम आप में है तो इसको ठीक करने के हुमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है बिलेडोना आप बिलेडोना दोस्व पावर में तो दोबून दिन में तीन बार ले सकते है यहाँ दवा आपके आईसाइट को भी ठीक करेगी और आपके यह सडेन सिम्टम्स आ रहें इनको भी खत्म करेगी एक सिम्टम साथ ही हो आता है जब आपके गलुकोमा की स्तिती हो और आपके साइटिका हो और आपके पेट में कैस बहुत बनती हो अगर यहाँ सिम्टम्स आप में हैं और आपको गलुकोमा है यानि आपके साइटिका है और पेट में गैस बनती है और आपको ग्लुकॉमा है तो उसी सिती से निपठने की बहुत अच्छी दवाए होमियोपती में यहां कोलोसिंथ और आपको ग्लुकॉमा से भी निजात दिलाएगी कोलोसिन 30 आप दो दो बून दिन में तीन बार ग्लुकोमा की कंडिशन में साइटिका की साथ यदी हो तो ले सकते है एक साथियों कंडिशन आती है अगर आपकी आई का ओक्यूलर प्रेशर बढ़ गया है आपको ग्लुकोमा है तो आपको ऑबजेक्ट के कलर बदलते नजर आ रहे हैं तो यह जो चेंजिबिलिटी है कलर्स में कि आपने जिस एंगल से लेखा उस एंगल से अलग कलर लगा अगर यहाँ सिम्टम आप अपने ग्लुकोमा की स्थिती में देखते हैं तो इसको ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है ओस्मियम आप इसको 30 पावर में 2-2 पून दिन में 3 बाल ले सकते हैं यहाँ दवा आपका यहाँ जो चेंजिबिलिटी है कलर्स की गलर्चेंज जिस एंगिल देख रहे हैं उदर से अलग रंग दिख रहा है सतरंगे रेंबो की तरह आपको रंग दिख रहे हैं तो अस्मियम उसको ठीक करके आपके ग्लुकोमा को मैनेज करने में हेल्प करेगी एक इस्सिती साथियों आती है आपके ग्लुकोमा की कंडिशन हो और आपकी पलकें इत्ती सूल गई हो आप आखे भी ना पोल पारे हो अपनी आइलिट्स को उपन भी ना कर पारे हो तो अगर यहाँ समस्य आपके सामने है तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है बोरेक्स आप बोरेक्स 200 पावर में दो दो बूर दिन में तीन बाल ले ले यहाँ दवा आपके आईलिट्स को भी ठीक करेगी उसकी सूजन को भी खतम करेगी आपके नहीं हो इंजरी की या अभी अभी आपको कभी लगी हो उसके बाद आपको डॉक्टर ने ग्लुकोमा डाइगनोस करना हो तो उसको कंट्रोल करने की मैनेज करने की बहुत अच्छी दवाय होमियोपैथी में फाइटो स्टिग्मा आप फाइटो स्टिग्मा थार्टी रहने में मदद करेगी एक और दवासातियों जो आपके लेफ्ट आई में पेन होने की ग्लुकोमा के रहते हुए पेन होने की या उसके बिना भी पेन होने की समस्या की दूर करने की दवा है वहाँ है इस पाइजीलिया अगर आपके लेफ्ट आई में पेन हो रहा है वो आराम मिलेगा आपके आई के पेन में और ग्लुकोमा में भी एक साथियों इस्थिती आ सकती ग्लुकोमा में सिम्टम आ सकता है कि आपके राइट आई में पेन हो रहा हो अगर ऐसी इस्थिती है कि आपके राइट आई में पेन हो रहा है Glucoma के गारण तो उसको ठीक करने की hair at least control करने की बहुत कारगार दवा है Prunas Spinoza आप Prunas Spinoza 30 पावर में 2-2 वून दिन में 3 बाल ले सकते हैं अगर आपके right eye में Glucoma के कारण बहुत ही भैंकर दर दो रहा हो बहुत ज़ादा दर दो रहा हो अगर साथियो आपकी लेफ्ट आई में बहुत बस्टिंग टाइप पेन हो रहा है ग्लुकोमा के कारण तो उसको ठीक करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है सेट्राइब आप सेट्राइब 30 पावर में दो दो गुंदिं में तीन बार ले ले यहाँ ग्लुकोमा के कारण आपका जो लेफ्ट आई में पेन हो रहा है उसको ठीक करने में मदद करेगी एक इस्थिति आती है साथियो आपके ग्लुकोमा की कंडिशन हो और आपकी जो आईलिट्स हैं जो आखों की पलके या सूज गई हो तो अगर यहाँ इस्थिति हो साथियो आपके ग्लुकोमा की कंडिशन हो और आपके आईलिट्स सूज गई हो उसमें गाठे पड़ गई ह तो उस इस्टिती को ठीक करने की होमियोपैथी में दवा और आपके ग्लुकोमा को मैनेज करने की होमियोपैथी में दवा है हीपरसल फ्योरिस और ग्रिफाइटिस हीपरसल 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार आप ले ले अगर यह ऐस्टिती आपमे है, आपमें ग्लुकोमा है और आपकी ऐलेस्न इंवर्ट हो गई हैं तो उस तिती को ठीक करने की, आपके ग्लुकोमा को ठीक करने की, हैं होमियोपेथी में बहुत कारगर दवा है, प्लसेटिला नइगरा. आप पल्सेटिला 30 पावर में 2-2 बोन दिन में 3 बाल ले ले यहाँ दवा आपकी आईलिट्स की इंवर्जन को खतम करेगी और आपको ठीक करेगी यह साथियों कुछ दवाएं थी ग्लुकुमा को ठीक करने की मैं आपको एक पर यहाँ फिर बता दू ग्लुकुमा एक भड़ी क्रॉनिक कंडिशन है जो आपकी आईसाइट को भी खत्म कर सकती है तो यहाँ दवाएं आपके लिए सपोर्टिव मेडिसिन है मदद के लिए दवाएं जानकारी के लिए दवाएं लेकिन कोई भी दवा आपको किसी को सलची किस्तक से पूछ कर ही लेनी है आपके मन में कोई क्वरी हो तो आप हमें वाट्साइब कर सकते हैं हमारे वाट्साइब नमबर पर यह यूटूब नोटिफेशन पर अपनी क्वरी लिख सकते हैं आपकी बात का संतो चनक जवाब देने में हमें खुशी होगी आप हमारे साथ इती देर रहे आपका बहुत बहुत धन्यवाद निवेदन करूंगा साथ में सातियों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेर, अपने चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा धन्यवाद घसके हमारे सुशाद अपन्यवाद जढ लेब मलत थर्श इन्यवाद इन्यवाद अ क्पाइब रोड़ा है इंड़ा है आ क्पाइब तक मार्वाखर